मैं राकेश और आप मुझे सुन रहे हो टॅक्स जंक्शन पर। तो दोस्तों, आरबीआई की प्रेस रिलीज में आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांता दास सर ने आज अनाउंस किया कि वो चेक पेमेंट के लिए positive pay mechanism लाने वाले हैं। Positive pay mechanism, चेक के अमाउंट अगर पचास हजार के ऊपर रहने रहेगी तो positive pay mechanism से आप पेमेंट कर सकते हो। तो एग्जैक्टली क्या है और इससे अपने को क्या इंडिकेशन मिलते हैं, आइए करते हैं हम उस बारे में डिटेल में बातचीत। मैं आपको बताऊं कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको banking, income tax, finance, loan, moratorium, education, GST, income tax तरह तरह के अपडेट देते रहने वाला हूँ। तो आइए जानते हैं कि ये positive pay mechanism का मतलब एग्जैक्टली क्या निकल रहा है। तो आरबीआई ने बोला है कि ये जो प-, positive pay का पेमेंट का जो प्रोसेस रहेगा, इससे क्या होगा कि चेक की सेफ्टी है वो और बढ़ने वाली है। मतलब चेक में जो फ्रॉड होते हैं, जनरली लोग फ्रॉड कैसे करते हैं, तो चेक को टैम्पर करते हैं। चेक को टैम्पर करते हैं मतलब चेक में कुछ बदलाव कर देते हैं, अमाउंट में बदलाव करेंगे या फिर डेट में कुछ बदलाव करेंगे, टैम्परिंग होते रहता है। कभी नाम में भी कुछ नाम का फायदा उठा के भी लोग ऐसे चेक क्लियर कर देते हैं कि सेम नाम है तो चेक क्लियर कर दो, ऐसे टाइप की चीजें लोग करते रहते हैं। तो ये टैम्परिंग ना हो इसलिए आरबीआई ये मैकेनिज्म इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं। Actually positive pay cheque mechanism का मतलब क्या होता है कि जनरली चेक में क्या होता है, मिनिमम सिक्योरिटी फीचर्स तो ऑलरेडी रहते ही है। जैसे चेक में कहाँ कौन सा फील्ड रहेगा वो ऑलरेडी फिक्स रहता है, मतलब चेक के नीचे चेक नंबर वगैरह होता है, ओएमआर मार्क्स वगैरह सारी चीजें होती है। तो चेक क्लियर करने के लिए तुरंत वो ऑप्टिकल इमेज से, कैरेक्टर रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी से चेक रीड करके आपका चेक क्लियर होता है। लेकिन इसको भी और सेव करने के लिए आरबीआई ये positive pay mechanism लाने वाली है। तो ये मैकेनिज्म कैसे वर्क करने वाला है, तो क्या करना पड़ेगा कि जो भी कस्टमर रहेगा जो चेक डिपॉजिट करने जाएगा, आपको अगर किसी ने चेक दिया है आप डिपॉजिट करने जाओगे तो आप जो इंस्ट्रक्शन बैंक को दोगे वो इंस्ट्रक्शंस के हिसाब से बैंक अपना आपका चेक जो है वो प्रोसेस करने वाली है, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। आरबीआई की तरफ से ऐसी जानकारी आई है। उसके कारण क्या होगा कि ऑलमोस्ट अपने देश के जो हाई वैल्यू के चेक है वो जनरली 80% के वैल्यू के चेक होते हैं जो 50,000 के प्राइस के ऊपर होते हैं। मतलब इतने सारे चेक होते हैं टोटल अपने देश में जितने चेक इश्यू होते हैं उसमें 80% चेक ऐसे वैल्यू के होते हैं जो 50,000 के ऊपर लिखे हुए रहते हैं। तो वो वाले चेक पे कंट्रोल आने वाला है। इसके रिलेटेड गाइडलाइन से कैसे वर्क करने वाला है मैकेनिज्म, ये अपने को आरबीआई की तरफ से गाइडलाइंस आने वाली है। कैसे सिस्टम वो यूज करने वाले, कैसे कस्टमर ड्रॉई बैंक को इंफॉर्मेशन देने वाले हैं, वो सारी चीजें जो है वो अभी तक अपने को पता नहीं है। लेकिन यहाँ पे एक चीज है कि ये जो फ्रॉड और ये चीजें टैम्परिंग रोकने के लिए आरबीआई ने एक और स्टेप लिया है।
जो रेगुलर स्टेप होते उससे बढ़कर आरबीआई ने एक और स्टेप लिया है। और आरबीआई ऐसे भी कोशिश कर रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा फिजिकल मूवमेंट ना हो चेक का एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच, उसके लिए भी आरबीआई वर्क कर रही है। एनीवे, तो आपके इस बारे में क्या राय है मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आप अपना ख्याल रखिएगा। अगर आप काम के लिए बाहर निकल रहे हो तो आप अपने आप को सैनिटाइज करिएगा। Take care, have a nice day और करिएगा। Take care, have a nice day.